नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Vijay Bahadur आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, जो लोग मेरा चैनल पहली बार देख रहे हों और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किए हों तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि मेरे आगे के जितने भी वीडियो आएँ उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं हर्निया के बारे में। हर्निया क्या होता है, हर्निया कितने प्रकार का होता है, हर्निया होने के क्या कारण हैं और हर्निया के लक्षण क्या हैं और हर्निया की कौन-कौन सी इफ़ेक्टिव homeopathic medicine है। तो आज मैं सभी के बारे में बारी-बारी से चर्चा करूंगा। तो दोस्तों, यह वीडियो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाला है, इसलिए प्लीज़ वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम ये जानते हैं कि हर्निया क्या होता है। तो दोस्तों, हमारे पेट के अंदर जितने भी आर्गन हैं सब एक कवरिंग के अंदर सबसेट हैं और अपना अपना वर्क करते हैं। यह एक जैसे ऐसी कवरिंग है, उसकी मांसपेशियों की, पेट के मांसपेशियों की कवरिंग है। तो जब कभी हमारे पेट की मांसपेशियां कमज़ोर होती हैं या उसमें कोई छेद हो जाता है तो हमारे पेट के आर्गन उसमें से मुख्यतः आंतें जो है बाहर निकल आती हैं। इसी कंडीशन को हर्निया कहते हैं। तो दोस्तों, हर्निया जबकि ये सर्जिकल केस है, अधिकतर ये सर्जिकल से ही ठीक होता है, ऑपरेशन से ही ठीक होता है, लेकिन फिर भी कुछ homeopathic मेडिसिन्स हैं जो कि इसके कॉम्प्लिकेशन जो आते हैं, जो इसके लक्षण आते हैं कुछ, उनमें अच्छा काम करती हैं। और यदि इनको शुरुआती दौर में दिया जाता है तो इसको बहुत हद तक ये हर्निया को ठीक भी करती हैं। तो दोस्तों, अब हम जानते हैं कि हर्निया कितने प्रकार का होता है। तो दोस्तों, हर्निया के कई प्रकार हैं, उसमें से पहला है अम्बिलिकल हर्निया। यह पेट में नाभि के पास होता है। यह नाभि के पास की मांसपेशियां कमजोर होने से या उसमें छेद होकर के आंत बाहर निकल आती है और नाभि के पास सूजन जैसा हो जाता है, ये फूल जाता है। जब हम उसको हाथ से प्रेस करते हैं तो वो अंदर बैठ जाती है, लेकिन जब हम उसको छोड़ देते हैं तो फिर वापस आ जाती है। ये है अम्बिलिकल हर्निया। और दोस्तों, अगला है इंगुइनल हर्निया। इसमें आंत खिसक कर नीचे आ जाती है, आंत जो है अंडकोश में आ जाती है, अंडकोश में सूजन हो जाती है और उसमें दर्द भी होता है कभी-कभी। जब हम उसमें उसमें हाथ लगाकर उसको ऊपर प्रेस करते हैं तो आंत ऊपर चली आती है और जब छोड़ देते हैं तो फिर नीचे चली जाती है। यह पुरुषों में ही अधिक पाया जाता है और यह सत्तर अधिकतर जो हर्निया होता है सत्तर परसेंट लोगों में यही हर्निया मिलता है। और दोस्तों, अगला है फिमोरल हर्निया। यह फिमोरल हर्निया जो हमारे इसमें जो आंत जांघ की जांग में जो पैर के तरफ जाने वाली जो धमनी है उससे बाहर निकल आती है, तो उसको फीमरल हर्निया कहा जाता है। यह पुरुषों की अपेक्षा महिलाओं में ज़्यादा पाया जाता है। और दोस्तों अगला हर्निया है इंसिजनल हर्निया। इसमें यदि कोई सर्जिकल केस रहती है, कोई ऑपरेशन रहता है और उसमें यदि उसमें जो टाँका लगा हुआ या कमज़ोर हो गया है या टाँके टूट जाते हैं तो उससे हमारे पेट के जो आर्गन हैं जैसे कि आंत वगैरह वो बाहर निकल जाती है, उसको इंसिजनल हर्निया कहते हैं। और दोस्तों अगला है हाइटस हर्निया। यह हमारे पेट के ऊपर के तरफ होता है, जो पेट में हमारे स्टमक को और सीने को जो अलग करने वाला डायफ्राम होता है, तो इसमें से कभी-कभी हमारा स्टमक जो डायफ्राम की मांसपेशियां जब कमज़ोर होती हैं तो ये ऊपर उठ जाता है, उसी को हाइटस हर्निया कहते हैं। इसका लक्षण है सीने में जलन होना, उल्टी होना और पेट में भारीपन, सीने में भारीपन मालूम होना, चक्कर आना, यही सब इसके लक्षण हैं। हाँ दोस्तों, अब हम चलते हैं इसके कारण की तरफ कि हर्निया किस कारण से होता है। तो आमतौर पर यह जब हमारे पेट की मांसपेशियां कमज़ोर होती हैं, जो पेट का जो वाल्स है जिसमें कि सभी आर्गन उसके अंदर हैं, जब वो कमज़ोर हो जाते हैं या उसमें कोई छेद हो जाता है तो उसमें से आंतें बाहर निकल आती हैं। ये कारण इसका होता है। और इसके होने का कारण अगला ये है कि यदि कोई भारी वजन उठाता है जिसके कारण से पेट की मांसपेशियां कमज़ोर हो जाती हैं और पेट के आर्गन जैसे आंत ये बाहर निकल जाती है। और कभी-कभी किसी को बहुत लगातार खांसी आती है, बहुत दिनों तक लगातार खांसी आती है, तो उसमें भी पेट की मांसपेशियों पर जोर पड़ता है, पेट की मांसपेशियां ढीली पड़ जाती हैं, कमज़ोर हो जाती हैं, जिससे कि हर्निया हो जाता है। या कभी-कभी किसी को कब्ज रहता है, बहुत दिनों से कब्ज रहता है, वो जब पाखाने जाता है तो पाखाने के समय बहुत अधिक जोर लगाता है, जिसकी वजह से मांसपेशियां, जो पेट की मांसपेशियां हैं उस पर जोर पड़ता है, वो ढीली हो जाती हैं, कमज़ोर हो जाती हैं, जिसके कारण से हर्निया हो जाता है। और कभी-कभी ऐसा होता है किसी को जो प्रोस्टेट की शिकायत है, प्रोस्टेट, प्रोस्टेट बढ़ा हुआ है, पेशाब के समय बहुत दिक्कत होती है, उनको बहुत जोर लगाना पड़ता है, तो इससे भी हर्निया होने का चांस बढ़ जाता है। और दोस्तों अब हम चलते हैं इसके लक्षण की तरफ कि हर्निया होने के क्या लक्षण हैं। तो हर्निया में जो स्थान, जिस स्थान पर हर्निया रहता है वो थोड़ा उसमें फुलाव होता है, थोड़ा वहाँ सूजन रहता है और उस स्थान को प्रेस करने से वो फिर सूजन अंदर चली जाती है। अब बाद में जब उसको छोड़ते हैं तो फिर वो अपने वापस चली आती है। और इसके साथ साथ सीने में जलन होता है, पेट में दर्द भी हो सकता है, चक्कर आता है, उल्टियाँ आती हैं, तो ये सब इसके लक्षण हैं।
और दोस्तों, अब हम चलते हैं इसके मेडिसिन की तरफ। तो इसकी पहली मेडिसिन है एस्कुलस हिप 30। यह इनगुनल हर्निया में बहुत अच्छा कारगर काम करती है और इसमें स्टूल पास करने के समय पेट में दर्द होता है, बार बार पेशाब लगती है, पेट में भारीपन महसूस होता है। यदि ऐसा लक्षण रहे तो उसमें एस्कुलस हिप 30 दो बूंद सुबह, दो बूंद दोपहर, दो बूंद शाम, तीन बार देना चाहिए। और दोस्तों, अगली मेडिसिन है Nux Vomica 30। इस दवा का इस्तेमाल हर तरह के हर्निया में किया जा सकता है और इसका इस्तेमाल बच्चों और बड़ों सभी में किया जा सकता है। बच्चों को यदि देना है तो उसमें 30 पोटेंसी में रोज़ एक बूंद रात में देना चाहिए और यदि बड़ों को देना है तो 200 पोटेंसी में दो बूंद रात में रोज़ एक बार देना चाहिए। और दोस्तों, अगली मेडिसिन है Lycopodium 30। यह भी हर्निया की अच्छी मेडिसिन है। यदि दाहिने तरफ का हर्निया हो तो उसमें ये अच्छा काम करती है। इसमें पेट में नीचे तलपेट में दाहिने तरफ से दर्द शुरू होता है और बाएं तरफ जाता है, तो यदि ऐसा लक्षण है तो उसमें लाइकोपोडियम देने से अच्छा फायदा मिलता है। और दोस्तों, अगली मेडिसिन है Calcarea carb 30। यह उन बच्चों के लिए काफ़ी कारगर है जो बहुत मोटे हैं, थुलथुले हैं और जिनके सिर पर बहुत पसीना आता है और साथ में उनको हर्निया की भी शिकायत है, तो उनको Calcarea carb दिया जा सकता है। Calcarea carb 30 एक बूंद सुबह, एक बूंद दोपहर, एक बूंद शाम, तीन बार देना चाहिए। और दोस्तों, अगली मेडिसिन है Opium 200। यह स्ट्रेंगुलेटेड हर्निया में बहुत अच्छा काम करती है। स्ट्रेंगुलेटेड हर्निया यानी कि जब आंतें आपस में उलझ जाती हैं जिसके कारण बहुत तेज दर्द होता है, तो उसमें ओपियम देने से बहुत अच्छा लाभ होता है। Opium 200, दो बूंद सुबह, दो बूंद शाम, दो बार देना चाहिए। तो दोस्तों, ये रहा मेरा वीडियो। मैं आशा करता हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा और यदि अच्छा लगा है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इसको अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि मेरे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो दोस्तों, आगे भी मैं इसी तरह का होम्योपैथिक नॉलेजेबल वीडियो लेकर आता रहूँगा। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही, बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।